हेलो स्टूडेंट्स, DENIL CLASSES में आपका स्वागत है। आज 26 से 29 अप्रैल 2024 का करंट अफेयर्स देखेंगे, जो राजस्थान की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए रामबाण रहने वाला है, महत्वपूर्ण रहने वाला है। इसमें हम राजस्थान का करंट अफेयर भी देख लेते हैं, राष्ट्रीय स्तर का करंट अफेयर्स भी कवर कर लेते हैं और अंतर्राष्ट्रीय स्तर का करंट अफेयर भी कवर कर लेते हैं। तो इन दिनों में जो जो प्रश्न इम्पोर्टेंट है, रामबाण है, वो सारे हम कवर करने वाले हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है जो 100% एग्जाम में छपने वाला प्रश्न है, हाल ही में किस भारतीय को सबसे कम उम्र में चेस वर्ल्ड चैंपियनशिप टूर्नामेंट जीतने का खिताब मिला है? डोमाराजू गुकेश, जिसे हम डी गुकेश बोलते हैं। डी देखना इनका नाम डी गुकेश है, मुकेश मत याद रख लेना क्योंकि एग्जाम में आप देखोगे ऑप्शन में मुकेश भी हो सकता है, तो ध्यान देना इनका नाम डी गुकेश है, डोमाराजू गुकेश इनका नाम है। और किस खेल के खिलाड़ी हैं? चेस के खिलाड़ी हैं, ये ध्यान रखना, चेस के खिलाड़ी हैं। किसी, किस, ये किस है, किस ऑटोमेकर कंपनी ने पूर्व भारतीय कप्तान महेंद्र सिंह धोनी को ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? सिट्रोएन ने किया है, सिट्रोएन ने किया है, सिट्रोएन ने धोनी को ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। हाल ही में नासा के किस स्पेसक्राफ्ट ने 24 अरब किलोमीटर की दूरी से सिग्नल भेजा है? इसका नाम है Voyager first, V O Y A G E R, Voyager first. इसने सिग्नल भेजा है 24 अरब किलोमीटर की दूरी से। हाल ही में अमेरिका ने रूस के खिलाफ यूक्रेन को हथियार देने की घोषणा की। ध्यान देना, अभी अमेरिका ने यूक्रेन को हथियार देने की घोषणा की है, अच्छे से ध्यान रखना है। पूछा जा सकता है कि अमेरिका के रक्षा मंत्री कौन हैं? लॉयड ऑस्टिन हैं। लॉयड ऑस्टिन अमेरिका के रक्षा मंत्री हैं, ध्यान रखना। यूक्रेन को हथियार देने की घोषणा की है, अमेरिका के रक्षा मंत्री कौन है? लॉयड ऑस्टिन हैं। हाल ही में आईसीसी ने किसे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? युवराज सिंह को किया है, युवराज सिंह को किया है। साथ ही ध्यान रखना, युवराज सिंह के साथ और कौन-कौन है उनकी हम बात करें, उसेन बोल्ट और क्रिस गेल को भी एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। उसेन बोल्ट भी हैं, क्रिस गेल भी हैं। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 1 जून से 29 जून 2024, अब महीना चल रहा है अप्रैल का, खत्म होने वाला है, अगला महीना मई, तो लगभग बात करें एक महीने के बाद आपके टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप शुरू हो जाएगा। 1 जून से 29 जून 2024 तक वेस्ट इंडीज और अमेरिका के में खेला जाएगा। ये वेस्ट इंडीज में होगा और अमेरिका में, संयुक्त रूप से दोनों देशों में होगा। 1 जून को जो डलास में टी ट्वेंटी का ओपनिंग मैच कनाडा और होम टीम अमेरिका के बीच होगा डलास में, ठीक है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की मेजबानी वेस्ट इंडीज और अमेरिका संयुक्त रूप से कर रहे हैं।
हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने ईवीएम और वीवीपैट की पर्चियों की 100% क्रॉस चेकिंग की मांग वाली सभी याचिकाएँ खारिज खारिज कर दी। इस मामले की सुनवाई कौन जज कर रहे थे? तो ध्यान रखना, जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस दीपांकर दत्ता। जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस दीपांकर दत्ता सुनवाई कर रहे थे। हाल ही में ईरान के साथ ट्रेड करने पर अमेरिका ने भारत की तीन कंपनियों पर प्रतिबंध लगाया। इन कंपनियों के नाम क्या है? एक का नाम है जैन शिपिंग, फिर ध्यान रखना पोर्ट इंडिया प्राइवेट लिमिटेड और सी आर्ट शिप मैनेजमेंट लिमिटेड। तो Jain shipping, port India private limited, sea art ship management limited, तीन कंपनियों पर प्रतिबंध लगाया है। तीनों के नाम आपको ध्यान रखने हैं। हाल ही में लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड से किसे नवाजा गया? सुपरस्टार अमिताभ बच्चन को नवाजा गया। इन्हें लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड दिया गया है। इस अवार्ड सेरेमनी में जो संगीतकार है A R Rahman, A R Rahman को मास्टर दीनानाथ अवार्ड और रणदीप हुड्डा को विशेष पुरस्कार से भी नवाजा गया। देखो ये तो वो प्रश्न हो गया जो सब सही करके आएँगे, लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड सब सही करके आएँगे। कंपटीशन कम कैसे होता है? जिन बच्चों को ये भी ध्यान रहेगा कि ए आर रहमान को भी पुरस्कृत किया गया, रणदीप हुड्डा को भी पुरस्कृत किया गया और एक्ट्रेस पद्मिनी कोल्हापुरे को भी पुरस्कृत किया गया, इनको भी पुरस्कार दिया गया, विशेष सम्मान से सम्मानित किया गया। जो ये सारी चीज़ें ध्यान रखेगा वो सबसे अलग होगा, वो सिलेक्शन ले जाएगा। तो ए आर रहमान, रणदीप हुड्डा, पद्मिनी कोल्हापुरे, इनका नाम भी ध्यान रखना है। और ध्यान रखना कि सबसे पहले 2022 में यह सम्मान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दिया गया था। लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड सबसे पहले मोदी को मिला था। हाल ही में सबसे हल्की बुलेट प्रूफ जैकेट किसने बनाई? ये डीआरडीओ ने बनाई है। डीआरडीओ ने बनाई है। डीआरडीओ ने सबसे हल्की बुलेट प्रूफ जैकेट बनाई है। हाल ही में विश्व मलेरिया दिवस कब मनाया गया? 25 अप्रैल को विश्व मलेरिया दिवस मनाया गया, 25 अप्रैल को। देखो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना कि 24 अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया गया, 24 अप्रैल को कौन सा दिवस, ये कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करना। विश्व पुस्तक एवं कॉपीराइट दिवस 23 अप्रैल को मनाया गया। यूनेस्को ने फ्रांस के स्ट्रासबर्ग को 2024 के लिए विश्व पुस्तक राजधानी घोषित किया, ये ध्यान रखना। राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस 21 अप्रैल को मनाया गया।
फिर है विश्व विरासत दिवस 18 अप्रैल, विश्व हीमोफीलिया दिवस 17 अप्रैल, विश्व आवाज दिवस 16 अप्रैल, विश्व कला दिवस 15 अप्रैल। फिर हम बात करें बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जयंती 14 अप्रैल, जलियांवाला बाग नरसंहार दिवस 13 अप्रैल। हाल ही में राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस 11 अप्रैल को। विश्व होम्योपैथी दिवस कब मनाया गया? 10 अप्रैल को मनाया गया। हिंदी रंगमंच दिवस कब मनाया गया? 3 अप्रैल को मनाया गया। राष्ट्रीय समुद्री दिवस कब मनाया गया? 5 अप्रैल को मनाया गया। विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया गया? 7 अप्रैल को मनाया गया। हाल ही में इंडोनेशिया के नए राष्ट्रपति कौन बन गए हैं? प्रबोवो सुबियांतो बने हैं। इंडोनेशिया के नए राष्ट्रपति प्रबोवो सुबियांतो, ये इंडोनेशिया के नए राष्ट्रपति बन गए हैं। हाल ही में जारी सिपरी रिपोर्ट के अनुसार सबसे ज़्यादा सैन्य खर्च वाला देश यूएसए। सबसे ज़्यादा सैन्य खर्च वाला देश कौन सा है? यूएसए है। हाल ही में पाकिस्तान की वनडे और टी ट्वेंटी टीम के कोच कौन बन गए? गैरी कर्स्टन बन गए, जो किसी जमाने में भारत की टीम के कोच थे, अब पाकिस्तान की टीम के कोच बन गए हैं गैरी कर्स्टन। फिर बात करते हैं 18वीं लोकसभा चुनाव 2024 राजस्थान के बारे में कुछ बात कर लेते हैं। राजस्थान में दो चरणों में मतदान हुए। प्रथम चरण में 19 अप्रैल को 12 सीटों पर और द्वितीय चरण में 26 अप्रैल को 13 सीटों पर मतदान हुए। पहले चरण में अट्ठावन पॉइंट अट्ठाईस प्रतिशत मतदान हुआ। राजस्थान में पहले चरण में अट्ठावन पॉइंट अट्ठाईस प्रतिशत मतदान हुआ। दूसरे चरण में चौंसठ पॉइंट छप्पन प्रतिशत, तो पहले चरण में ज़्यादा हुआ या दूसरे में? दूसरे चरण में ज़्यादा हुआ। दोनों चरणों में कुल इकसठ पॉइंट साठ प्रतिशत मतदान हुए। टोटल इकसठ पॉइंट साठ, मतलब फर्स्ट डिवीजन बन गई है, मतदान में फर्स्ट डिवीजन बन गई। प्रथम चरण में सर्वाधिक मतदान श्री गंगानगर है। सबसे ऊपर ऊपर जिला कौन सा? श्री गंगानगर। तो पूछे सर्वाधिक मतदान श्री गंगानगर जिले में। पूछे द्वितीय चरण में सर्वाधिक मतदान बाड़मेर जिले में। हमारी जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुरू होती है वो गंगानगर से बाड़मेर तक फैली हुई है। हिंदूमल कोट श्री गंगानगर से बाखासर बाड़मेर तक है। तो ये तो वैसे ही याद हो गया अपने आप ही। पहले चरण में सर्वाधिक मतदान गंगानगर और दूसरे चरण में बाड़मेर। अंतर्राष्ट्रीय सीमा याद रख लेना, गंगानगर बाड़मेर, गंगानगर से शुरू होती है, बाड़मेर पे खत्म हो जाती है। तो पहला चरण भी याद हो गया, दूसरा चरण भी याद हो गया। हाल ही में राजस्थान का पहला स्क्रीन स्किन बैंक है, स्क्रीन नहीं है, स्किन है, त्वचा बैंक, त्वचा बैंक जिसको हम बोलेंगे, स्किन बैंक है। राजस्थान का पहला स्किन बैंक कहाँ खोला जा रहा है? S M S stadium, Sawai Mansingh अस्पताल, जयपुर में राजस्थान का पहला त्वचा बैंक खोला जा रहा है।
हाल ही में ओरमेक्स मीडिया रिपोर्ट के अनुसार भारत के किस राज्य में एक जनवरी से इकतीस दिसंबर 2023 तक आई रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक सिनेमा दर्शक बढ़े हैं? राजस्थान में सर्वाधिक सिनेमा दर्शक बढ़े हैं। राजस्थान में नए नए हॉल खुल रहे हैं, ज़्यादा मूवीज़ देखी जा रही हैं, तो सर्वाधिक सिनेमा दर्शक पूछे 2023 के रिपोर्ट के अनुसार, ओरमेक्स रिपोर्ट के अनुसार कहाँ बढ़े हैं? हमारे राजस्थान में ही बढ़े हैं। हाल ही में पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शाहबाज शरीफ ने किसे पाकिस्तान का उप प्रधानमंत्री बनाया है? इशाक डार को बनाया है। पाकिस्तान का प्रधानमंत्री कौन है? शाहबाज शरीफ है। उप प्रधानमंत्री कौन बन गया? इशाक डार बन गए। इशाक डार चार बार वित्त मंत्री भी रह चुके हैं। और अंतिम प्रश्न है आपका कि हाल ही में झुंझुनू की नीरू यादव क्यों चर्चा चर्चा में है? रट लेना इस प्रश्न को, एग्जाम वाला प्रश्न है। देश भर में हॉकी वाली सरपंच के नाम से, देश भर में हॉकी वाली सरपंच के नाम से पहचान बनाने वाली लांबी अहीर पंचायत की सरपंच नीरू यादव संयुक्त राष्ट्र यूएन की बात हो रही है, यूनाइटेड नेशन की बात हो रही है, संयुक्त राष्ट्र के न्यूयॉर्क में होने वाले वार्षिक सम्मेलन में शिरकत करेंगी। वह पंचायत स्तर पर बालिकाओं व महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए किए गए अपने नवाचार व अनुभव संयुक्त राष्ट्र के जनसंख्या व विकास आयोग सीपीडी के वार्षिक सम्मेलन में तीन मई को साझा करेंगी। सीपीडी मीट 2024 न्यूयॉर्क में 29 अप्रैल से 3 मई तक होगी, मतलब ये आज से शुरू हो जाएगी, 29 अप्रैल से शुरू हो जाएगी। तो अच्छे से रट लेना, नीरू यादव हॉकी वाली सरपंच नीरू यादव झुंझुनू जिले की हैं, ढंग से अच्छे से रट लेना, एग्जाम वाला प्रश्न है। तो इस वीडियो को जितना उसके शेयर करें, टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन करें। राजस्थान की किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, करंट अफेयर पढ़ना है, सीधा DENIL CLASSES ज्वाइन करो, रामबाण करंट अफेयर आपको यहाँ पर मिलेगा। धन्यवाद।